एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे arddhvarshik pariksha 2023-24 की दृष्टि से जो पेपर हैं उसके बारे में। कक्षा होने वाली है सात, विषय है samajik vigyan. आज के इस वीडियो में हम पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन करने वाले हैं, तो समय को ज़्यादा वेस्ट न करते हुए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? तो आंसर होगा गोडावण। अगला है प्रश्न, धात्विक खनिज की पहचान कीजिए। तो चार ऑप्शन में से सही आंसर है सीसा, तांबा और लोहा। अगला प्रश्न है साथियों, इनमें से कौन सा मानव निर्मित पर्यावरण है? तो आंसर है सड़क, जैसे पहाड़, समुद्र और इनमें से कोई नहीं, ये सभी इनमें से सड़क है वो मानव निर्मित उपकरण है, पर्यावरण का है। अगला प्रश्न है साथियों, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत है? आंसर होगा बी, क्रोड। अगला प्रश्न है, 26 जनवरी 1950 के दिन संविधान लागू हुआ था, डी आंसर सही है। अगला प्रश्न है, भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक था? आंसर होगा बाबर। सही जोड़े बनाए, तो हमने जोड़े बनाने के पश्चात आंसर इस प्रकार होगा, मनसब पद, सूबेदार गवर्नर, गुर्जर प्रतिहार राजस्थान और गुजरात में, पाल बंगाल में और चोल तमिलनाडु में। अब अगला रिक्त स्थानों की पूर्ति की जाए, तो रिक्त स्थानों की पूर्ति के पश्चात आंसर इस प्रकार बने वो हैं, जियाउद्दीन बरनी चौदहवीं सदी का एक इतिहासकार था। काबुल अकबर के सौतेले भाई मिर्जा हकीम के राज्य की राजधानी था। अजमेर सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से संबंधित हैं। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। हॉलैंड वासियों ने आंध्र प्रदेश में मसूलीपट्टनम पर अपनी बस्ती बसाई। अगला प्रश्न है, दिल्ली में पहले पहले किसने राजधानी स्थापित की? तो आंसर होगा दिल्ली में पहले तोमर राजपूत राजाओं ने राजधानी स्थापित की। अगला है प्रश्न, दिल्ली के सुल्तानों के शासनकाल में प्रशासन की भाषा क्या थी? तो आंसर होगा दिल्ली के सुल्तानों के शासनकाल में प्रशासन की भाषा फारसी थी। अगला प्रश्न है, किसके शासन के दौरान सल्तनत का सबसे अधिक विस्तार हुआ? तो आंसर होगा मोहम्मद तुगलक के शासन में दौरान सल्तनत का सबसे अधिक विस्तार हुआ। अगला है प्रश्न, सर्वक्षेत्रीय साम्राज्य से आप क्या समझते हैं? तो आंसर होगा सर्वक्षेत्रीय साम्राज्य से आशय है एक साम्राज्य जो अनेक क्षेत्रों से फैला हुआ हो। भारतीय इतिहास में अनेक सर्वक्षेत्रीय साम्राज्यों का उत्थान व पतन हुआ है, जैसे चोल साम्राज्य, खिलजी साम्राज्य, तुगलक साम्राज्य और मुगल साम्राज्य। अगला प्रश्न है, मानव निर्मित पर्यावरण के चार उदाहरण दीजिए। तो आंसर होगा भवन, सड़कें, उद्योग और पार्क, ये सभी मानव निर्मित पर्यावरण हैं। पृथ्वी की तीन परतें क्या हैं? तो आंसर होगा पर्पटी, मेंटल और क्रोड।
अगला प्रश्न है, आर्द्र दिन में गीले कपड़े सूखने में अधिक समय लेते हैं, क्यों? तो क्योंकि आर्द्र दिन में वायु में जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है। जैसे जैसे वायु गर्म होती जाती है उसकी जलवाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ती जाती है और इस प्रकार यह अधिक आर्द्र हो जाती है। अगला प्रश्न है, चाहमानों के आने वाले दो प्रमुख नगर कौन से थे? तो आंसर होगा चाहमानों के नियंत्रण में आने वाले दो प्रमुख दिल्ली, इंद्रप्रस्थ और अजमेर थे। अगला है प्रश्न, राष्ट्रकूट कैसे शक्तिशाली बने? तो आंसर होगा प्रारंभ में राष्ट्रकूट कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीनस्थ थे। आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान दंतीदुर्ग ने अपने साम्राज्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया, उसे हराया और हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न कराया और जन्म क्षत्रिय न होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में दोबारा क्षत्रित्व प्राप्त कर शक्तिशाली शासक बने। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य में जमींदार की क्या भूमिका थी? तो आंसर होगा वे सभी मध्यस्थ व्यक्ति जो किसानों से राजस्व प्राप्त करते थे जमींदार कहलाते थे। प्राय गांवों के मुखिया या स्थानीय जमींदार होते थे। जमींदारों का मुख्य कार्य किसानों में से राजस्व प्राप्त करना था। वे एकत्रित किए गए राजस्व को सरकारी खजाने में जमा कराते थे। अगला प्रश्न है, कारण बताइए कि जिसकी वजह से रास सुंदरी देवी, रमाबाई और रुकैया हुसैन के लिए अक्षर ज्ञान इतना महत्वपूर्ण था। तो आंसर होगा रास सुंदरी देवी, रमाबाई और रुकैया हुसैन के लिए अक्षर ज्ञान इस कारण महत्वपूर्ण था क्योंकि वे अक्षर ज्ञान करके ही पुस्तकें पढ़ सकती थी तथा स्त्रियों के जीवन में परिवर्तन ला सकती थी तथा समाज में लिंग संबंधी असमानता के संबंध में अपने विचार रख सकती थी। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्यों महत्वपूर्ण है? तो आंसर होगा लोकतंत्र में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार महत्वपूर्ण है क्योंकि यह समानता की अवधारणा पर आधारित है। जैसे समस्त वयस्क नागरिक जो 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुके हैं मत देने का अधिकार रखते हैं, चाहे वे किसी भी पृष्ठभूमि के हो। किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान और लिंग के आधार पर मताधिकार देने में कोई भेदभाव नहीं किया जाता। यह लोकतंत्र के महत्वपूर्ण आयामों में से एक है। यह सरकार को जनता के प्रति उत्तरदायी बताना है तथा लोकतंत्र में जनता की गरिमा और महत्व को सुनिश्चित करता है। अगला प्रश्न है, सबके लिए स्वास्थ्य की सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए सरकार कौन-कौन से कदम उठा सकती है, चर्चा कीजिए। तो जो सरकार उठा सकती है वह विशेष इलाज के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में अस्पताल खुलवाए, शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में यातायात और संचार के साधनों द्वारा भली भांति से जोड़ा जाए, सभी लोगों के लिए सुरक्षित और साफ पानी की व्यवस्था की जाए, सस्ती दरों पर पोषण भोजन उपलब्ध करवाया जाए, सफाई की उचित व्यवस्था करें, आवास की व्यवस्था कराएं, स्वास्थ्य संबंधी ज्ञान का प्रचार करें।
अगला प्रश्न है, राजस्थान के मानचित्र में निम्नलिखित स्थानों को अंकित कीजिए। तो जोधपुर, अजमेर, जयपुर, बीकानेर और धौलपुर, इनको हमें राजस्थान के मानचित्र में अंकित करना है। तो साथियों, आज का ये मॉडल पेपर कंप्लीट होता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अन्य वीडियो में अन्य चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ और अन्य मॉडल पेपर के सॉल्यूशन के साथ। Thanks for watching.